मेरा घर मेरी चन्नत तो कैसे हैं आप सब I hope कि आप सब ठीक होंगे काफी दिनों से मैं वीडियो अपलोड नहीं कर पा रही थी इसकी बहुत ही कोई बड़ी वज़ा थी जो मैं कभी आप लोगों के साथ में फिर शेयर करूंगी बट आज से मेरा वेकेशन स्टार्ट हो गया एक्जाम कत्म हो गया आज से मैंने सोचा है कि आप लोगों के साथ मैं डेली रूटीन की जो मेरी वीडियो है जो आप लोगों के साथ में जरूर शेयर करूंगी तो आज की वीडियो मेरा morning to afternoon का जो रूटीन है वो शेयर करने वाली हूँ ये है मॉनिंग का टाइम और मैं नास्टे में आज बना रही हूँ आलू के पराथे तो आलू मैंने रात में ही बॉयल करके रख दिये थे सुबा उटके बस इसके स्टफिंग तयार की और आट अग उनके पराथे बनाई ये बहुत ही टेस्टी पराथे बनते हैं किसी दिन आ अज गकप बरेकफास्ट और ये देखिए मैंने इस तरह से दो रोटी जो है बेल ली थी साथ में ये जो हमारा स्टफिंग था अलू का वो मैंने स्प्रेट किया और फिर उसे मैंने दूसरी रोटी लगा दी और हलके हाथ से बेल लिया और इस तरह से हमारे आलू के पराथ ना बहुत ही इसी ली तैयार हो जाते हैं और जो अंदर की स्टफिंग होती ना वो इवनली चारो तरफ होती है तो बहुत ही अच्छे टेस्टी और यम्मी से पराटी ये बनके तैयार होते हैं आस्टा बनाने से पहले ही मैंने कपड़े मशीन में लगा दे थे वो धुल गए तो मैंने सुखा दी और अब टरन है घर की क्लीनिंग की तो बस यह जो डस्टिंग है ना यह तो हमारा पीछा कभी नहीं छोड़ती तो इसे हलका फुलका हर तरफ से हाथ फिरा देना बहुत ज जादा जो है ना डस्टिंग क्रियेट हो जाती है घर में तो आज क्योंकि फुर्सत में थी मैं तो मैंने सोचा कि हर एक चीज पर थोड़ा सा घीला कपड़ा में फिरा लेती हूं ताकि अच्छी तरह से डस्टिंग गायब हो जाए मेरे घर से और साथ में ही हमारी मॉपिं किचन जो डिस्टरब हो जाता है उसे सेट अप करना बहुत जरूरी है ताकि हम आराम से हैं लंच की तैयारी कर सके तो यहां पर किचन सेट हो चुका है सारी घर की क्लिनिंग हो चुकी है जो सुखे कपड़े मैंने निकाला था उसे भी तै करके मैंने यहां पर रख दिया ह बस अब कबर्ड में रखना बाकी है लिविंग डूम भी अच्छी तरह से सेट हो चुका है और यहां पे न यह डाइनिंग टेबल पे जो आपको थेली नजर आ रही है तो यह ग्रॉसरी की कुछ आइटम है जो मुझे अभी रखना बाकी है वही है दो तिन पैकेट वो रख लूँगी मैं और यह सारे काम होते होते पौने बारा हो गए और बहुत आराम सी किया है मैंने तो अब यहां पे कर लेते हैं लंज की तैयारी और लंज के लिए मैंने बना रही हूँ प्राउंस और कैपसिल कम की सबजी तो यहां पे सारी कटिंग और चॉपिंग हो चुकी है सारी चीज़े रेडी है तो चलिए बना लेते हैं यह सबजी तो यहां पे मैंने आईल ले लिये है और उसमें मैंने डाल दिया है जीरा और कड़ी पता और साथ में ही एक छोटी साइस की प्यास कट करके स्लाइस में डाल दी है और इसे हलका सा सौती कर लेंगे नर्ब होने तक हमें प्यास को फ्राइ करना है लाल बिल्कुल नहीं करना है क्योंकि हम सबजी बना रहे हैं तो इसलिए बिल्कुल भी ब्राउन नहीं करना है तो जैसे ही हलकी सी सॉफ्ट हो जाएगी प्यास इसमें मैं दाल दूँगी वन टीस्पून जिंजर गालिक पेस्ट और इसे भी मैं हलका सा भून लूँगी ताके जिंजर गालिक पेस्ट का जो कच्छा पन है वो निकल जाए और अब मैं इसमें दाल दूँगी टमाटर तो यहाँ पे मैंने दो बड़े साइस के टमाटर ले लिये हैं और वो मैंने दाल दिया है इसमें और साथ में ही इसे हलका सा मिक्स करने के बाद इसमें दाल दूँगी सॉल्ट और फिर इसे में धखके पकाऊंगी पाँच मिट के लिए ताकि टमाटर अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाए गल जाए पाँच मिट बात में इसमें दालूँगी टर्मरीक पाउडर हाफ टी स्पून कोरेंडर पाउडर टू टी स्पून और रेट चिली पाउडर टू एन आफ टी स्पून वैसे आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग दाल सकते हैं ये कश्मीरी लाल मिर्च है और टमाटर के साथ में ये सारे मसालों को भी अच्छी तरह से हम भून लेंगे और अब मैं इसमें दालूंगी प्राउंस जो मैंने पहले से ही धोके रखे हुए हैं और एक मीडियम साइस का आलू भी मैंने स्लाइस में कट कर दिया है वो भी डाल देंगे और दोनों चीज़ों को अच्छी तरह से मसाले में भून लेंगे और भूनने के बाद बिल्कुल लो फ्लेम पे इसे ढख के पकाएंगे बिल्कुल भी पानी दालने की जरूरत नहीं होगी और पांच मिनट बाद जो हैना हम चेक करेंगे कि आलू गल गए है या नहीं और जैसे ही आलू कल जाएंगे इसमें हम दालेंगे थोड़ा सा गरम मसाला और कैपसिकम जो मैंने कट करके रखेते सारा कैपसिकम दाल देना है और अच्छी तरह से मेक्स करने के बाद अगेन इसे ढख कर हम फाइब मिनिट्स के लिए पकाएंगे और हमारी सबजी हैना बहुत ही टेस्टी और यम्मी सी बन के तयार हो जाएगी आप इस सबजी को सर्फ कर सकते हैं गरम गरम फुलकों के साथ में और रोटी के साथ में ये बहुत ही टेस्टी बन के तयार होती है ये देखिए पाँच मेर्ट बाद सारी चीज़े एक हो गई है सबजी भी गल गई है आलू भी गल गई है प्राउंस भी मसाले में अच्छी तरह से मिक्स हो गई है तो अब मैं इसमें डाल दूंगी वन टेबल स्पून कोकम आगर ये थोड़ा सा खटास के लिए मैं डालती हूँ और हमारी सबजी बिलकुल तयार है सर्फ करने के लिए तो आब यहाँ पर हमारी कोकिंग तो डन हो गई है लेकिन एक काम जो आज मैंने सोचा है वो मुझे करना है ये है हमारा स्टूल और स्टूल की हो गई है ऐसी हालत ये इतना पुराना नहीं है लेकिन जो इसका उपर का कलर है वो पूरा निकल चुका है जंग लग चुका है और क्या है मैंने जब पेंट वगेरा किया था तो डिस्टेंबर वगेरा लग गया था तो उसकी वज़े से और पारिश के पानी की वज़े से ये पूरा जंग लग गया है तो आज हम इसको जो है ना इसका makeover करेंगे इसको बिल्कुल नया बना देंगे तो मेरे पास file paper तो नहीं था मैंने एक wet कपड़े से जो है इसे अच्छी तरह से पोच लिया है ताकि इसके उपर की जितनी भी dusting और मिटी वगेरा है वो निकल जाए और फिर हम इसके अच्छी का color होता है बिल्कुल वैसे ही मैंने dark brown color लिये है यह इसको paint करने के लिए तो बस इसे अच्छी तरह से mix कर रहे हूं यह दिखाई दे रहा है आपको color तो पहले मैंने सोचा था कि white color में लगाऊं लेकिन फिर मुझको लगा कि यह stool जो है ना मैं बाहर gallery में रखती हूं तो ध बस्टिंग की वज़े से वो जो white color है वो बहुत जल्दी गंदा हो जाएगा तो इससे better है कि कोई dark color लगाऊं इसका original color जो था वो black था तो मुझको थोड़ा सा उसमें change करना था तो मैंने यह वाला color लिया है और बस इसे color जो है mix करने के बाद मैंने एक coat लगा दिया और यह देखिए जैसे ही मैंने इसे apply किया ना तो यह पूरा कितना clean और neat दिख रहा है तो बस यही है कि हम घर की चीज़ों पर अगर थोड़ा सा भी focus करते है ना तो उसकी काया बदल जाती है और सारी चीज़े जो है ना और एक तो यह है कि जब इसे हम paint करेंगे ना paint करने से क्या इसकी age भी बढ़ जाएगी अगर मैं इसको ऐसे ही छोड़ देती जंग लगा हुआ तो धीरे धीरे जो है ना पूरी तरह से खराब हो जाता इस tool और कुछी काम का नहीं रहता और जब हम इस पर खड़े होते थे ना तो एक अजीव से irritation होती थी क्योंकि वो जंग जो है ना holiday start होगी तो मैं ये सारे जो काम है ना जो मैंने सोच के रखे हैं वो मैं complete कर दूँगी hardly मुझको 40 to 45 minutes लगे होंगे इसको paint करने में लेकिन एक चीज जो है ना वो complete हो गई और मुझे बहुत खुशी हुई ये करके क्योंकि ये जो काम जो छोटे-छोटे काम होते हैं वो भी बहुत जरूरी होते हैं घर गिरस्ती में अगर हमको कोई चीज को ज्यादा time तक use करना है तो उसके maintenance का तो हमको खयाल रखना ही पड़ेगा तो ये देखिए stool अच्छी तरह से paint हो चुका है नीचे मैंने newspaper बिचा दिया था ताके color जो है वो floor पे ना गिरे अगर गिरता भी है तो floor खराब ना हो तो आज का मेरा vlog यहीं तक था I hope आपको पसंद आया होगा पसंद आया है तो like, share और subscribe जरूर कर दीजिएगा फिर मिलूंगी next vlog में तब के लिए Allah अबेस